Hello my lovely bakers तो ये एक आया था टू टायर का Cake Order तो इसके लिए मैं तीन टीन यूज़ की हूँ और तीन टीन एक का साइज़ था एट इंच और दो का साइज़ था फाइव इंच। मैं तीन टीन जो ली थी six hundred gram premix use की थी। तो डिवाइड करके बैटर को मतलब छोटा वाला दो सिलेक्ट किए इसीलिए ताकि ज़्यादा डोम ना आए और एट इंच वाले में जितना बैटर बचा उतना दे दी और अच्छी तरीके से ये हो गया। देखिए मैं अभी थोड़ा सा जो डोम का पार्ट है उसको थोड़ा सा निकाल रही हूँ और बड़ा वाला Cake को तीन लेयर में मैं कट कर रही हूँ। और इसका हम बनाएँगे हाँ नीचे वाला जो लेयर है और ऊपर वाला जो और एक बार वो छोटा वाला use करके हम बनाएँगे। तो Cake बोर्ड जिस तरह लेना था मैं ले ली। ये Cake का ना वेट डेढ़ किलो से दो किलो के अंदर था मतलब सत्रह सौ, अठारह सौ इसके अंदर। जो Customer थे उन्होंने बजट फिक्स कर लिए तो उसके हिसाब से मैं ये Cake उतने में ही बना ली। और क्रीम जो use की मैं, इसके लिए सेवन हंड्रेड ग्राम तक मैं क्रीम use कर की थी। और ये करने से हो गया इन जितने में उनको Cake देना था। और रही बात मेरी प्रीमिक्स की तो मैं विवा की प्रीमिक्स use करती हूँ। और यहाँ पर ना और कुछ available नहीं है, सिर्फ नंदी और विवा दो ब्रांड का प्रीमिक्स available है। नंदी वाला मुझे इतना मतलब Customer से अच्छा फीडबैक नहीं आया, थोड़ा सा कंप्लेन आया, तो इसीलिए मैं विवा में स्विच हो गई। और इसका फीडबैक अभी अच्छा आ रहा है। नंदी ख़राब नहीं है, लेकिन प्राइस उसका थोड़ा सा ज़्यादा रहता है और उतना भी मतलब अच्छा फीडबैक नहीं आया, इसीलिए मैं दो फैक्टर को देख के विवा का ही use कर रही हूँ। और इससे पहले गुडरिच का use करती थी, गुडरिच का ना अच्छा रहता था। और ये Cake मैं वनीला फ्लेवर की बना रही थी तो इसीलिए लेयर में कुछ भी नहीं दी हूँ। आप चाहे तो कंडेंस्ड मिल्क या फिर आप जो मिल्क मेड बोलते हैं उसको भी दे सकते हैं। और आपको अपना प्रॉफिट देखकर ही देना है। अगर Customer ज़्यादा पैसा नहीं दे रहा है तो आप नहीं भी देंगे ना तो चलेगा, उनके साथ पहले से ही बात कर लीजिएगा। इस इसकी ऊपर ना आपको क्लियर आउट कर देना है कि हाँ मैं इस तरह के Cake दूंगी, तो ही आपका Customer बाद में आपको कंप्लेन नहीं देंगे। इस तरह करके मेरा नीचे वाला Cake लेयर कंप्लीट हो गया। फिर मैं ऊपर वाला करूँगी और ऊपर वाला जो दो दो पीस में करके चार लेयर मेरा निकला। और ये वनीला शुगर सिरप use कर रही हूँ, उसमें थोड़ा सा वनीला एसेंस मैं ऐड करती हूँ, क्रीम में भी वनीला एसेंस ऐड करती हूँ। पहले से हुआ होता है फिर भी मैं थोड़ा सा ऐड करती हूँ ताकि इसका अच्छी तरीके से फ्लेवर आए। और देखिए ऊपर वाला Cake में ये कंप्लीट करने के बाद, आइसिंग करने के बाद अभी मैं use कर रही हूँ पाइपिंग बैग में जो ग्लेजिंग Gel आता है ना, मतलब जो न्यूट्रल Gel आता है, उसको लेकर के थोड़ा सा उसमें पानी ऐड करके और इस तरह की कंसिस्टेंसी बनाने के बाद येलो कलर मिक्स करके मैं पाइपिंग बैग से इसको चारों तरफ़ इस तरह फैला रही हूँ। इस तरह मैं कभी भी Cake नहीं बनाई थी, Gel में मतलब टू टायर में Cake और ये पहली बार ही बना रही थी। और Cake बनने के बाद अच्छा भी दिखा, Customer को पसंद भी आया। पता नहीं आप लोगों को कैसा लगेगा, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि कैसा लगा। और वीडियो अगर पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर बहुत से बहुत कीजिए। देखिए, ये मैं एक Cake को लिफ्ट करके छोटा वाला Cake को बड़ा वाले के ऊपर रख रही हूँ और मैं इसमें आज ना टूथपिक ना वो स्टिक्स कुछ भी यूज़ नहीं करूँगी, क्योंकि इतना दूर नहीं जा, Cake जाना वाला था। अगर दूर जाता तो फिर मैं यूज़ करती। इसके लिए मैं इसमें ना टूथपिक्स, लंबा वाला वो टीका स्टिक्स ना आइसक्रीम स्टिक्स कुछ भी यूज़ नहीं कर रही हूँ। देखिए, अच्छे तरीके से सेट करने के बाद मुझे लगा कि थोड़ा सा मतलब Cake टेढ़ा हो गया है धीरे धीरे करके मैं इसको हाँ, साइड कर रही हूँ। आपको देखना है Cake अगर सेट हो गया है तो मतलब चिपक गया है तो आप उसको साइड मत कीजिए, नहीं तो फिर Cake पूरा ख़राब हो जाएगा। और आप Cake बनाने के मतलब प्लेस करने के बाद देखिए एक तरफ से मतलब एक तरफ से पूरा फिनिशिंग दिख रहा होगा, उसको आप फ्रंट साइड सिलेक्ट कीजिए। अगर इस तरह करने से ना अगर कहीं पर भी आपका Cake थोड़ा सा टेढ़ा भी दिख रहा होगा ना, वो बैक साइड में या फिर साइड में, अगर बैक साइड में अगर आप रखेंगे तो इतना पता नहीं चलेगा। अभी मैं व्हिप्ड क्रीम में थोड़ा सा रेड कलर ऐड करके इसको मिक्स कर रही हूँ और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और आप देख सकते हैं ऊपर वाला येलो कलर की Gel से कवर कर दी और नीचे वाला वाइट ही रहने दी, इसीलिए मैं रेड कलर का क्रीम लूँ, मतलब रेड कलर सिलेक्ट की ताकि ये वाइट कलर को हाईलाइट करे, रेड कलर के साथ येलो कलर के साथ रेड कलर भी अच्छा जाता है। देखिए एक नॉर्मल जो स्टार Nozzle आता है उसमें क्रीम भर के मैं बॉर्डर्स बना रही हूँ और बॉर्डर्स बनाने के बाद ऊपर बना ली और नीचे भी बना रही हूँ और उसको ही यूज़ करके मैं साइड में छोटा छोटा देखिए स्टार्स बना रही हूँ वाइट कलर में कवर करने के लिए। पहले मैं सोच रही थी कि रोसेट बनाऊँ, लेकिन रोसेट बनाने से ज़्यादा क्रीम का यूज होता हो जाता और क्रीम तो ज़्यादा नहीं चाहते हैं यहाँ पर Customer, तो इसीलिए मैं छोटा छोटा इस तरह स्टार बनाऊँ सोची। और स्टार बनाने के बाद ये Cake तो मुझे तो अच्छा लगा, Customer को भी अच्छा लगा। आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और क्या इसमें इम्प्रूवमेंट हो सकता था, मतलब कलर कॉम्बिनेशन अच्छा था या नहीं, आप सजेस्ट कर सकते हैं। और देखिए इस तरह करके इतना कर दी और ऊपर वाला जो था ना, आप चाहे तो इसके ऊपर रोसेट बना सकते थे या फिर कुछ डेकोरेटिव लगा सकते थे।
मतलब इसका लुक हाईलाइट होने के लिए ये Cake था न्यू ईयर के लिए। तो इसीलिए मैं क्या की ना, इसके ऊपर बस कुछ ज़्यादा डेकोरेशन नहीं की, मैं इसके ऊपर वो थोड़ा सा एक ग्लास बना ली और जैसे कि शैम्पेन का ग्लास बनाऊं और हेलो 2023 इतना लिख दी। आप वो क्लिप पता नहीं कैसे शूट नहीं हुआ था। देखिए थोड़ा सा एक जूस ग्लास बना ली और इसके ऊपर हेलो 2023 लिख, लिख लिया और नीचे लिख दी हूँ हैप्पी न्यू ईयर। और थोड़ा सा गोल्डन स्प्रिंकल से इसके ऊपर स्प्रिंकल कर रही हूँ। आप अगर नॉर्मल ये Cake Design होता तो इसके ऊपर मैं साइड में थोड़ा थोड़ा रोसेट बना लेती और इस Cake को दे सकती थी। और आप देख सकते हैं ये Cake इस तरह ही बना था और उस दिन ना बहुत ही बिजी थी तो दिमाग में कुछ सूझ भी नहीं रहा था किस तरह की डिज़ाइन बनाऊं, क्या बनाऊं। फिर सोची कि एक बार इस तरह की Cake बना करके ट्राई करती हूँ, किस तरह लगता है देखती हूँ। अच्छा ठीक ठाक लगा तो आप लोग बताइए कमेंट सेक्शन में आपको कैसा लगा, आ, तो ही मैं जान पाऊँगी कि ये Cake कैसा बना था। और Last में इसका वीडियो भी मैं नहीं ले पाई हूँ, इतना बिजी थी, सिर्फ फ़ोटोग्राफ्स ही है आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ। और आपको हेल्पफुल रहा या नहीं आप ये भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और नेक्स्ट वीडियो के तक मैं रहती हूँ। Bye bye, take care, thanks for watching.